Hello everyone, U Academy में आपका स्वागत है। आज हम स्टार्ट कर रहे हैं GLANDS। क्या करेंगे? ग्रंथियों के बारे में पढ़ेंगे। हमारे शरीर में पाए जाने वाली, हमारी बॉडी में पाए जाने वाली क्या होती है? GLANDS. कुछ GLANDS होती है जिनसे क्या होता है, कुछ सब्सटेंस, पदार्थ का क्या होता है, सिक्रीशन होता है, स्त्रावण होता है, जिससे हमारी क्या है, जो हमारे ये जो सिक्रीशन है हमारे डाइजेशन में, ठीक है, हमारे रेस्पिरेशन वगैरह और ये सब जो भी एक्टिविटीज़ हैं, रिप्रोडक्शन वगैरह है, ठीक है, बच्चों के न्यूट्रिशन में है, और इन सब में क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। साथ ही साथ क्या होते हैं, हम देखेंगे कि कुछ <clears throat> ऐसे पदार्थ भी हैं जो केमिकल युक्त होते हैं, ठीक है, वो हमारी बॉडी को एक्टिविटी कंट्रोल करने का काम भी करते हैं, जिनसे ग्रोथ और डेवलपमेंट में भी वो सहायक होते हैं। तो हम क्या पढ़ने जा रहे हैं आज, GLANDS के बारे में पढ़ रहे हैं, ग्रंथियों के बारे में पढ़ रहे हैं। और स्पेशली ये जो ग्रंथियां होती है, ये जो ग्रंथियां होगी, ये, ये कहाँ पर होगी, तो ये जो हम कहें ये होगी, अगर स्पेशली हम बात करें तो वर्टिब्रेट्स में। किस में होगी? वर्टिब्रेट्स में होती है। क्या? जो कशेरुकी जीव होते हैं, जो ग्रंथियां होती है वर्टिब्रेट्स में, किसमें हो रही है? वर्टिब्रेट्स में। वर्टिब्रेट्स में कशेरुक क्या होते हैं? कशेरुकियों में, कशेरुकियों में होती है, जिनसे क्या है, हमारे शरीर की क्रियाएं सुचारू रूप से चलती है, जिससे क्या होते हैं, शरीर की क्रियाएं, जैसे हमने कहा पाचन है, तो पाचन में बहुत सारे सब्सटेंसेस क्या हो रहे हैं, निकल रहे हैं, ठीक है। अब हम उसमें ये भी बात कर रहे हैं कि ये जो ग्रंथियों से निकलने वाले सब्सटेंस हैं वो कै-, कैसे हो रहे हैं, मतलब वो डाइजेशन में, मतलब हमने कहा कि कुछ गैस्ट्रिक जूस वगैरह निकल रहे हैं, एंजाइम्स वगैरह निकल रहे हैं, ठीक है, ये क्या करेंगे, हमारे मुख में भी होंगे, तो ये शरीर की क्रियाओं को क्या करेंगे, सुचारू रूप से चलाते हैं ना, सुचा-, एक, अ, संचालित करते हैं, क्रियाओं को सुचारू रूप से संचालित करते हैं ना। क्या हो गया, अब हमने कहा कि ये जो वर्टिब्रेट्स में पाए जाने वाली जो GLANDS होती है, वो GLANDS क्या है, वो GLANDS थ्री टाइप्स की होती है। कितने प्रकार की होती है? थ्री टाइप्स की होती है, थ्री टाइप्स की होती है। क्लियर? तो हम कह रहे हैं एक एक्सोक्राइन ग्लैंड होती है, क्या बोल रहे हैं हम, एक्सोक्राइन ग्लैंड होगी और एंडोक्राइन ग्लैंड होगी, और कौन सी होगी हमारी मिक्स ग्लैंड होगी। कौन सी होगी? एक्सोक्राइन, एंडोक्राइन और मिक्स ग्लैंड, ठीक है। अब हम इसको यदि देखें एक्सोक्राइन तो बहिर्स्रावी, क्या हुआ? बहिर्स्रावी ग्रंथियां, बहिर्स्रावी ग्रंथियां हो गई। ठीक है, अगला यदि हम देखते हैं बहिर्स्रावी के बाद में एक जो है अंतःस्रावी ग्रंथियां, अंतःस्रावी ग्रंथियां, ठीक है, अंतःस्रावी ग्रंथियां हो गई। और दूस-, एक और कौन सी होती है? मिक्स ग्रंथियां। क्या होती है? मिक्स GLANDS होती है, मतलब मिश्रित ग्रंथियां। क्या हुआ? मिश्रित ग्रंथियां, मिश्रित ग्रंथियां, है ना। इसको वन बाय वन हम देखते हैं कि क्या होगा। ठीक है, अब पहले हम लेते हैं एक्सोक्राइन ग्लैंड को पढ़ते हैं। क्या है एक्सोक्राइन ग्लैंड को पहले यहाँ एट ए ग्लांस हम समझ लेते हैं कि इन ग्रंथियों से क्या हुआ, इन ग्रंथियों से जो सब्सटेंस निकलता है, मतलब जो पदार्थ होता है वो पदार्थ क्या होगा, वो पदार्थ होता है किस रूप में? एंजाइम के रूप में। किसके रूप में? एंजाइम। क्या हुआ? एंजाइम। क्या बोल रहे हैं? उत्प्रेरक। एंजाइम क्या है? उत्प्रेरक के रूप में कार्य करते हैं। हम इसको क्या बोल रहे हैं? एंजाइम्स। क्या है? एंजाइम्स। ठीक है, और ये सीधे क्या होगा, अगर हम कहें एंजाइम्स का स्रावण होगा, और ये किस, कैसे, इनकी प्रकृति, इनका नेचर क्या होगा, कैसे होंगे ये, तो ये एंजाइम डायरेक्ट किस में जाएंगे, ये जाएंगे आपके डक्ट। ये कैसी होती है? विथ डक्ट वाली, विथ डक्ट, विथ डक्ट मतलब कैसी ट्यूब, इसमें नलिका युक्त होती है। कैसी होती है? नलिका, नलिका युक्त होती है, है ना, नलिका युक्त होती है। ठीक है, नली होती है, इसमें क्या होती है? ट्यूब होती है, नली, है ना। और ये सीधा ब्लड में, ये जो सीधे जो एनर्, जो एंजाइम है वो ब्लड में नहीं जाता, ब्लड में नहीं जाता। क्लियर हो गया? ब्लड से इसका संबंध नहीं है। हम क्या बता रहे हैं कि एंडोक्राइन ग्लैंड क्या होगी? नलिका युक्त होती है। क्या होगी? इनसे किसका स्त्रावण होगा? है, किसका सिक्रीशन होगा? स्त्रावण। किसका स्त्रावण हो रहा है? ए-, एंजाइम का, और वो ब्लड में नहीं मिलता, ब्लड में नहीं मिलता। क्लियर हो गया, ये हमने समझ लिया। अब हम कह रहे हैं कि आगे हम देख रहे हैं कि अंतःस्रावी ग्रंथियां एंडो, एंडो मतलब इनसाइड। अब आप देखिए कि हमारे शरीर में, और स्पेशली अगर हम बात करें वर्टिब्रेट्स में किसकी बात कर रहे हैं हम, ह्यूमन बींग्स की, ह्यूमन बींग्स की बात कर रहे हैं, है ना। तो उसमें एक्सो, एक्सो मतलब बाहर, क्लियर, क्राइन मतलब सिक्रीशन, ठीक है। अब आप ऐसा नहीं समझेंगे कि शरीर के बाहर है, भाई शरीर में है, पर उसमें क्या होगा, हम जैसे कहें, आगे मैं बता रहा हूं आपको, है ना। अभी अपन इस पे आ जाते हैं। एंडोक्राइन में क्या होगा, एंडोक्राइन में हार्मोन्स, हार्मोन्स का स्त्रावण होता है। किसका स्त्रावण होता है? हार्मोन का स्त्रावण होगा, ठीक है। क्या बोल रहे हैं हम? हार्मोन्स। ये केमिकल्स होते हैं, इनको हम डिटेल में पढ़ेंगे अभी। हार्मोन्स होते हैं और इन हार्मोन्स का जो सीधा स्त्रावण है, हार्मोन का स्त्रावण जो होगा, इन हार्मोन का जो स्त्रावण हो रहा है वो कहां पर हो रहा है? सीधे ब्लड में। किसके द्वारा हो रहा है? किसके? ब्लड के द्वारा हो रहा है, टारगेट ऑर्गन पर। क्या है? टारगेट ऑर्गन, लक्षित अंगों में, टारगेट ऑर्गन तक जाता है। और ये कैसी होती है? विदाउट डक्ट। कैसी होगी? नलिका विहीन, नलिका विहीन होती है, मतलब विदाउट डक्ट, एंडोक्राइन डक्ट क्या होगी? विदाउट, मतलब इसमें क्या होगी, जैसे यहां ट्यूब है ना, वैसे यह ट्यूब नहीं होगी। क्लियर हो गया? तो ये समझ में आ गया। इनसे क्या सिक्रेट हो रहा है? इनसे सिक्रेट हो रहा है क्या? हार्मोन्स। किनसे? एंडोक्राइन से। प्रश्न अगर आ गया कि एंडोक्राइन ग्लैंड से क्या स्रावित होता है, कौन सा पदार्थ स्रावित होता है, तो हम कहेंगे क्या? हार्मोन्स। फिर आता है कि एंडोक्राइन या अंतःस्रावी ग्रंथियों से हार्मोन का स्रावण किसमें होता है? सीधे ब्लड में होता है। किसमें होता है? सीधे ब्लड में होता है। ये कैसी होती है? तो नलिका विहीन होती है, विदाउट डक्ट, डक्टलेस, इसीलिए इसको डक्टलेस ग्लैंड भी कहा जाता है, इसलिए इसे डक्टलेस ग्लैंड इसलिए इन्हें क्या है, नलिका विहीन होने के कारण इनको डक्टलेस ग्लैंड भी कहा जाता है। अब हम किस पे आ रहे हैं, तो अब हम बात करेंगे किस पर, अब हम कह रहे हैं मिश्रित ग्रंथियां, ऐसी ग्रंथियां जिनसे क्या होगा, एंजाइम का स्त्रावण भी होगा और क्या होगा, उनसे हार्मोन का स्त्रावण भी होता है। मतलब क्या है, दोनों प्रकृति की होती है ये, एक्सो भी होती है, when act as a endo exocrine, ये क्या करेगी, किसका स्त्रावण करेगी, एंजाइम का, एंजाइम का, है ना। और एंडोक्राइन के रूप में क्या है, ये हार्मोन का स्त्रावण कर रही है, हार्मोन का स्त्रावण कर रही है, ठीक है। इसीलिए इसका एग्जाम्पल यदि हम देखें तो क्या होगा, पेनक्रियाज, अग्नाशय। क्या होगा, अग्नाशय। तो अग्नाशय कई बार पूछा गया है, पेनक्रियाज जो होता है is the which type of gland, mix gland, मिश्रित ग्रंथि है, क्योंकि इससे एक्सोक्राइन ग्लैंड से क्या होगा, एंजाइम का सिक्रीशन होगा, और इससे एंडोक्राइन के रूप में हम कहें हार्मोन का और एक्सोक्राइन के रूप में एंजाइम का। और आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं कि हमने कहा जो एंडोक्राइन के रूप में जो हार्मोन निकलता है पेनक्रियास से, अग्नाशय से, वो कौन सा होगा, इंसुलिन होगा। क्लियर है? आगे चलते हैं। अब हम यहां पर एक्सोक्राइन ग्लैंड की बात डिटेल में करते हैं और क्या देखते हैं कि इसके एग्जाम्पल्स क्या होंगे। आइए अब हम यहां पर बात करते हैं कि जो एक्सोक्राइन ग्लैंड है, जिसको हम बोल रहे हैं बहिस्त्रावी, बहिर्स्रावी ग्रंथियां, है ना, बहिर्स्रावी ग्रंथियां हैं, उसमें हम कहेंगे क्या, बहिर्स्रावी ग्रंथियों में जो है ये ग्रंथियां, मतलब क्या है बहिर्स्रावी ग्रंथियां, ये ग्रंथियां, ये ग्रंथियां बॉडी सरफेस पर, क्या बोल रहे हैं, बॉडी सरफेस पर क्या हो रहा है? शरीर सतह पर क्या है? नलिका के माध्यम से, क्या बोल रहे हैं? नलिका मतलब डक्ट के माध्यम से बॉडी सरफेस पर नलिका या डक्ट के माध्यम से क्या है? पदार्थों का, कुछ पदार्थों का, सब्सटेंस का, पदार्थों का। अब हम पदार्थ क्या बोल सकते हैं यहां पर? एंजाइम होते हैं भाई, होते हैं एंजाइम। फिर हम कह रहे हैं कि हमारे शरीर से स्वेट निकलता है, पसीना निकलता है, ठीक है। फिर हम कह रहे हैं कि हम जो बड़े हुए हैं तो शुरू में जब हम छोटे थे, शिशु थे, तो हम खाना नहीं खाते थे, तो हम स्तनपान करते थे, ठीक है, और हम बड़े हुए, ठीक है, तो क्या होगा यहां पर? दुग्ध का स्त्रावण होगा, मिल्क है ना, हमारी मदर का मिल्क, अ, पीकर हम बड़े हुए, शिशु थे जब, ठीक है, तो मिल्क का प्रोडक्शन होगा और अन्य और भी है एक्सेट्रा का स्त्रावण या सिक्रीशन होता है। क्लियर होता है कि नहीं होता है? ये क्लियर हो गया हमारा, हमने सब बता दिया, पसीना है, मिल्क है, और भी मैं आगे बताऊंगा इनके एग्जाम्पल्स। तो ये क्या हुए आपके एंडोक्राइन ग्लैंड का एक डेफिनेशन हमारी हो गई, ठीक। अब यदि यही देखें हम कि एंडोक्राइन ग्लैंड के फंक्शन क्या होंगे, फंक्शंस ऑफ एक्सोक्राइन ग्लैंड, क्या बोल रहे हैं? एक्सोक्राइन ग्लैंड के फंक्शन क्या होंगे, कार्य क्या होंगे भाई, कार्य क्या होंगे, कार्य इसके, तो हम कह रहे हैं क्या, लुब्रिकेटिंग, लुब्रिकेशन, लुब्रिकेशन हम कह रहे हैं स्नेहक के रूप में, स्नेहक के रूप में है काम होता है। दूसरा लैक्टेशन, मतलब क्या हुआ, दूध का, दूध के रूप में क्या है, दुग्ध स्त्रावण और रेगुलेट बॉडी टेम्परेचर, ठीक है, हम क्या बोल रहे हैं, रेगुलेशन ऑफ बॉडी टेम्परेचर, मतलब शरीर के, अ, तापमान नियंत्रण में, ठीक है, रेगुलेट करता है, कंट्रोल करता है, नियमन हम इसको बोलते हैं। क्या हो गया, नियमन। और help in digestion, help in digestion की बात करें हम, मतलब पाचन में सहायता, पाचन में सहायता, पाचन में सहायता हो गई। और अगर हम कहें तो हेल्प इन रिप्रोडक्शन, प्रजनन में, किसमें, प्रजनन में भी सहायता करता है। तो अब आप देखो लुब्रिकेशन में हम कह रहे हैं, अभी हम कह रहे हैं यहां पर पढ़ेंगे हम कि जैसे सेलाइवा निकल रहा है तो क्या हो रहा है, लुब्रिकेट कर रहा है ना खाने को। लैक्टेशन मतलब मेमोरी ग्लैंड से क्या हो रहा है, दूध का स्त्रावण हो रहा है। फिर पसीना निकल रहा है तो हम यहां बोल सकते हैं सेलाइवा, ये सेलाइवा हो गया आपका लार, लार मतलब लुब्रिकेशन स्नेहक के रूप में क्या है, सेलाइवा भी है, ठीक है। फिर लैक्टेशन को यदि हम देखें तो क्या है, क्या मेमोरी ग्लैंड से निकल रहा है, है ना, मेमोरी ग्लैंड से। फिर रेगुलेशन और टेम्परेचर किसके द्वारा, तो हमने कहा स्वेट के द्वारा, पसीने के द्वारा, क्लियर। फिर हम कह रहे हैं कि पाचन में सहायता हो रही, तो हम कह रहे हैं क्या गैस्ट्रिक जूस निकल रहे हैं, एंजाइम्स निकल रहे हैं, ठीक, म्यूकस निकल रहा है, तो ये सब क्या करेगा, ये आपके पाचन में है। फिर हम कह रहे हैं हेल्प इन रिप्रोडक्शन, तो हम कह रहे हैं कि जो सीमेन निकल रहा है, ठीक है, जो वीर्य निकल रहा है वो भी क्या है, रिप्रोडक्शन में हेल्प कर रहा है, मतलब क्या है, किसी ग्रंथि से ही निकल रहा है ना, गोनड से, क्लियर है। तो ये सब क्या हो गई आपकी बहिर्स्रावी ग्रंथियां। अब इन बहिर्स्रावी ग्रंथियों के एग्जाम्पल को देखते हैं, क्या है, exocrine glands, एग्जाम्पल ऑफ। अब उदाहरण क्या है, कौन कौन सी, अ, बहिर्स्रावी ग्रंथियां हैं, बाह्यस्रावी या बहिर्स्रावी ग्रंथियां, कौन कौन सी है बहिर्स्रावी ग्रंथियां, तो हम वन बाय वन चलते हैं। तो हम कह रहे हैं कि लेक्राइमल ग्लैंड की बात कर रहे हैं, किसकी, लेक्राइमल ग्लैंड की बात कर रहे हैं, अश्रु ग्रंथियां, अश्रु ग्रंथि की बात कर रहे हैं। तो आप देखिए अश्रु ग्रंथियां लेक्राइमल ग्लैंड है। जैसे अगर हम कहें तो यहां पर हम ये हमने कहा ये नोज है हमारी, है ना। अब यहीं पर हम चलिए, जैसे ये आईज हम बना रहे हैं, है ना, ये आईज है हमारी। तो यहां पर आप देखिएगा, यहां ये यहां पर हम देखेंगे तो यहां पर लेक्राइमल ग्लैंड है और नीचे क्या मियोबियन ग्लैंड भी होती है, है ना। तो अभी हम लेक्राइमल की बात करें तो लेक्राइमल ग्लैंड क्या होगी, लेक्राइमल ग्लैंड से क्या निकलेगा, तो हम उसको बात करें तो क्या हो रहा है, टीयर्स, आंसू, आंसू का स्त्रावण हो रहा है, हो रहा है कि नहीं हो रहा है आंसू का स्त्रावण, ठीक है। और कहां से निकल रहा है, आंखों से, आईज से। तो ये जो GLANDS होगी ये डक्ट के थ्रू इस आंख में, जैसे हमने बताया कि ये एक आईज है, क्लियर है ना। तो यहां पर हम देखेंगे तो यहां पर डक्ट होगी जिससे क्या निकलेंगे, जिससे क्या निकलेंगे आपके आंसू निकलेंगे, अश्रु निकलेंगे। क्लियर हो गया। और अब हम और भी देखते हैं कि क्या है, लुब्रिकेशन का काम भी करेंगे। जैसे कुछ आंखों में अगर कुछ, अ, ऐसा लगता है, हम कहते हैं ना कि कुछ चले गया तो वहां पर एकदम से क्या होगा, बहुत ज़्यादा आंसू निकल आते हैं, इमोशनल हो जाते हैं तो आंसू निकल जाते हैं। तो ये जो, अ, आपका कॉर्निया वाला पार्ट, पार्ट है, यहाँ पर जब पूरा निकलता है तो आपको लुब्रिकेशन का काम ये करता है, ठीक है। आंसू और यहाँ से निकल जाता है। कई बार कहाँ पर है, नोज में भी आ जाता है। आप जब ज़्यादा रोते हैं तो नोज में भी ये क्या होता है, चले जाता है, ठीक है। तो ये क्या हो गई, लेक्राइमल ग्लैंड। और यदि और भी बात करें तो इसमें एक एंजाइम भी पाया जाता है। क्या होता है, एक लाइसोजाइम नामक एंजाइम भी इसमें पाया जाता है। अब अगला यदि हम देखते हैं तो अगले की बात करें तो मियोबियन, किसकी बात कर रहे हैं, मीबोमियन ग्लैंड, मीबोमियन ग्रंथि। अब मीबोमियन ग्रंथि वो होती है आंखों के नीचे। वो कहाँ होगी? आंखों के नीचे होती है और उसमें कुछ ऑयल जैसा सब्सटेंस क्या होता है, निकलता है। ये भी कहाँ पर होगी? आईज में होगी। और इनसे क्या निकलेगा? तो इनसे यदि हम कहें तो क्या निकल रहा है यहां से? यहां पर निकल रहा है ऑयल। क्या होगा? ऑयल ग्रंथियां, तेली, ये होगा तेली ग्रंथियां होती है। मीबोमियन आंख में होती है, तेली ग्रंथियां होती है, ठीक है। मतलब <clears throat> ये भी ल्यूब्रिकेंट, कई बार आंखों में बहुत ज़्यादा अगर हम कह रहे हैं कि एकदम आंसू तो आए हैं पर उसके साथ थोड़ा सा हम डायरेक्टली बोलते हैं कीचड़ जैसा कुछ आ जाता है, म्यूकस हो जाता है, निकलते हैं ना हम सुबह सुबह कई बार उठते हैं तो वो आई, वो क्या होगा, मीबोमियन ग्रंथियों से निकलने वाला पदार्थ है। और आगे चलते हैं तो अब हम आते हैं, एक और पार्ट हमारा बचता है ईयर। ईयर है हमारा, तो ईयर कान, कर्ण, कान। तो कानों में, ईयर्स में, ईयर्स में यदि हम देखें तो ईयर्स में क्या होगा, सीबेशियस GLANDS होती है। क्या होता है? सीबेशियस ग्लैंड होती है। अब अगला हम चल रहे हैं, अगला हम चल रहे हैं तो सीरूमिनस, सीरूमिनस ग्लैंड होती है। सीरूमिनस, सीरूमिनस ग्रंथियां होती है। वो सीरूमिनस ग्रंथियां जो होगी वो कहाँ होगी? वो होगी ईयर्स में। कहाँ पर होगी? ईयर्स में होगी, कानों में होगी। और कानों में कहाँ होती है? तो हम कह रहे हैं कि ये जो एक्सटर्नल ईयर है, ये देखिए ये एक्सटर्नल ईयर है, और एक्सटर्नल ईयर में एक क्या होती है, ये एक्सटर्नल ईयर है आपका, ठीक है। इस एक्सटर्नल ईयर में यहां पर एक्सटर्नल ईयर में इस जगह पे, और इसको हम क्या बोल रहे हैं, ये एक्सटर्नल ईयर हो गया हमारा, ठीक है। अब एक्सटर्नल ईयर के जो ईयर ड्रम होता है, किसकी बात कर रहे हैं हम, ईयर ड्रम की बात कर रहे हैं। ये वाला क्या है, ईयर ड्रम, जिसको ऑडिटरी केनाल कहते हैं। ठीक है, ये जो ये यहाँ पर हम कई बार ईयरबड डालते हैं कि नहीं, और आप ईयरबड डाल के आपको देखते हैं कि हम जिसको कान का मेल कहते हैं, तो वो क्या है, सीरोमिनस ग्रंथियाँ हैं। इस सीरोमिनस ग्रंथियों से यहाँ पर जो मैं ये बता रहा हूं ये क्या है, वेक्स है, मोम है। ठीक है, अब आप बोलोगे कि सर ये तो यहां पर क्या होगी, सीरोमिनस GLANDS होगी, जिनसे क्या है, सीरोमिन का, इनसे क्या निकलेगा, इस सीरोमिनस ग्लैंड से क्या है, सीरोमिन, सीरोमिन का स्त्रावण होता है। और सीरोमिनस मतलब क्या हुआ, वेक्स, वेक्स के रूप में जिसको हम बोलते हैं मोम। क्या होता है, मोम। क्लियर हुआ? अब और आगे बढ़ते हैं हम, क्लियर। और आगे यदि बढ़े तो क्या होगा, यहां पर जब है तो स्वेट ग्रंथियां, स्वेट GLANDS, स्वेट ग्लैंड से क्या निकल रहा है, स्वेट निकल रहा है, मतलब क्या है, स्वेद ग्रंथियां। स्वेद ग्रंथियों से क्या निकल रहा है, पसीना निकल रहा है। ये सब किसके द्वारा हो रहा है? और यही स्वेद ग्रंथियां भी क्या करेगी, देखो स्वेद ग्रंथियां क्या करेगी, शरीर के तापमान को का नियमन करेगी, टेम्परेचर। आप जैसे पसीना निकलता है और हवा चलती है आपको ठंडक भी महसूस होती है, तो तापमान का क्या करेगा, ये पूरी तरीके से इसको मेंटेन करके चलता है। फिर और आगे यदि हम चलते हैं तो हम बात करते हैं स्वेट ग्रंथियों के अलावा और कौन सी ग्रंथियां होगी। तो अब साथ ही साथ हम ले लेते हैं सेलाइवरी ग्लैंड। सेलाइवरी ग्लैंड, लार ग्रंथियां, लार ग्रंथियां जो हैं तीन, मैंने आपको जब डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ाया उस डाइजेस्टिव सिस्टम में क्या है, लार ग्रंथियां हैं। उन लार ग्रंथियों से किसका सिक्रेशन होगा, सेलाइवा का। और सेलाइवा क्या करेगी, लार क्या करती है, मुख को लुब्रिकेंट करने का काम करती है, मॉइस्चर पूरा गीला कर देती है और लुब्रिकेंट है जिससे ईसोफेगस में जो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट क्रमानुकुंचन गतियां होती है उससे उसमें क्या होता है, पूरी तरीके से ये लुब्रिकेंट हो कर देता है, सेलाइवा मिला देता है और सीधी की सीधी तरह से हम उस बाइट को, उस बोलस को अंदर निगल लेते हैं। क्लियर हुआ? तो सेलाइवा, और सेलाइवा में स्पेशली क्या है, एंजाइम पाया जाता है।
एक एंजाइम पाया जाता है इस सेलाइव में जिसको हम बोलते हैं सेलाइवरी, सेलाइवरी एमाइलेज, सेलाइवरी एमाइलेज या हम बोलते हैं टाइलिन एंजाइम, टाइलिन, टाइलिन एंजाइम। क्या हो गया? टाइलिन एंजाइम। ठीक है, तो ये आपका क्या हुआ, ये आपकी हो गई सेलाइवरी ग्लैंड। फिर अगली ओर चलते हैं हम, अगली ओर बात करते हैं तो हम बात करेंगे किसकी, हम मेमोरी GLANDS की बात कर रहे हैं। किसकी? मेमोरी ग्लैंड, स्तन ग्रंथियाँ, स्तन ग्रंथियाँ हो गई। स्तन ग्रंथियों से अगर हम कहें तो क्या होगा, स्तन ग्रंथियों से किसका, मिल्क का प्रोडक्शन होगा। किसका? मिल्क का। ठीक है, किसका होगा? मिल्क का, दूध का निर्माण होगा। किसका? दूध का स्त्रावण होता है। ठीक है, और आगे यदि हम चलते हैं तो हम किसकी बात करेंगे, हम लीवर की बात करते हैं। <clears throat> क्या है, यहां पर हम ले लेते हैं क्या, लीवर। अगला हमारा क्या है, लीवर। लीवर की बात करें, यकृत, तो यकृत को यदि हम बोलें, एक प्रश्न आता है कि largest gland of the body, तो हम लार्जेस्ट ग्लैंड में सबसे बड़ी बात कर रहे हैं, ग्लैंड कौन सी है, तो लीवर होती है। पर एक्सक्लूसिवली अभी हम पढ़ रहे हैं क्या, एक्सोक्राइन ग्लैंड। तो बिल्कुल ध्यान रखने का, शरीर की सबसे बड़ी बहिर्स्रावी ग्रंथि कौन सी होगी, सबसे बड़ी बहिर्स्रावी ग्रंथि कौन सी होगी, तो वो लीवर होगी। फिर जब हम एंडोक्राइन ग्लैंड की बात करेंगे तो वहां सबसे बड़ी बहिर्स्रावी ग्रंथि एंडोक्राइन को भी हम पढ़ेंगे, तो यहां कौन सी है सबसे बड़ी, सबसे बड़ी ग्रंथि, सबसे बड़ी एक्सोक्राइन ग्लैंड। क्लियर, सबसे बड़ी एक्सोक्राइन ग्लैंड हो गई हमारी लीवर। और ये किसका सिक्रीशन कर रही, तो हमने कहा बाइल का कर रही है। बाइल जिसको हम बोल रहे हैं क्या, बाइल <clears throat> पित्तरस का सिक्रीशन, पित्तरस का। और ये पित्तरस बढ़ जाता है तो क्या होता है भाई, क्या है, तो हम कह रहे हैं ना बिलीवर्डिन का भी प्रोडक्शन हो रहा है यहां पर, बिलीवर्डिन का भी हो रहा है। ठीक है, बिलीवर्डिन जो है, बिलीवर्डिन, अ, पित्त को ग्रीन कलर प्रोवाइड करा रहा है। बिलीरुबिन जो होता है, बिलीरुबिन भी हो रहा है यहां पर, क्या हो रहा है, बिलीरुबिन, बिलीरुबिन भी है, है ना, बिलीरुबिन है। फिर बिलीवर्डिन है। बिलीरुबिन अगर शरीर में बढ़ जाता है, ये शरीर में अगर बढ़ गया, इसके बढ़ने से क्या हो जाता है, तो इसके बढ़ने से हम बोल रहे हैं कि पीलिया हो जाता है, है ना, जिसको जॉइंडिस बोलते हैं, इसको जॉइंडिस बोलते हैं, और हिपेटाइटिस ए भी बोलते हैं। और ज्यादा बढ़ गया पीलिया तो हिपेटाइटिस बी भी हो जाता है, ठीक है, क्योंकि जो इसमें हिपैटिक सेल होती है और हिपैटिक सेल होने के कारण ही यकृत या लीवर या जिगर को हम क्या कहते हैं, हिपैटिक ऑर्गन कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर फाइब्रिनोजन भी होता है, प्रोथ्रोम्बिन का निर्माण भी होता है, हिपेरिन का निर्माण भी होता है। क्लियर, एक सामान्य सी बात बता रहा हूं। और, और क्या होगा कि ग्लाइकोजन को भी क्या करेगा, ये स्टोर करके रखेगा। ग्लाइकोजन मतलब जब ग्लूकोज अधिक मात्रा में बन जाता है तो ग्लाइकोजन के रूप में ये क्या हो जाता है, स्टोर हो जाता है। क्लियर है। और हम बात करें कि जो एम्ब्रियोनिक कंडीशन में, भ्रूणीय अवस्था में आरबीसी का निर्माण भी लीवर करता है। क्लियर। तो ये क्या हो गया, लीवर की हमने बात करी। फिर साथ ही साथ हम एक स्टमक की बात कर रहे हैं, मतलब क्या, यहां पर गैस्ट्रिक, गैस्ट्रिक जूस की बात कर रहे हैं, है ना, जठर रस की बात कर रहे हैं। और जठर रस कहां बनता है, आमाशय में बनता है। कहां बनता है, आमाशय में। और क्या होता है, पेप्सिन, पेप्सिन जो कि पेप्सिन और क्या बात करेंगे, पेप्सिन, ध्यान रखिएगा हम किसकी बात कर रहे हैं, गैस्ट्रिक जूस, जठर रस की बात कर रहे हैं, ठीक है। उस जठर रस में पेप्सिन एंजाइम निकलता है, ठीक है। अब आप प्रोरेनिन और एक क्या होगा, एक <coughs> पेप्सिन एक्टिव अवस्था में रहेगा, प्रो रेनिन जो होगा वो रेनिन में कन्वर्ट होगा। तो दूसरा कौन सा है, रेनिन हो गया, रेनिन एंजाइम। ये दोनों क्या है, सक्रिय एक्टिव, एक्टिव एंजाइम है। क्या है, सक्रिय एंजाइम है। क्या है, सक्रिय एंजाइम है। मतलब जब क्या हुआ, पेप्सिनोजन, पेप्सिनोजन, जैसे मैं एक यहां पर एक बताता हूं, पेप्सिनोजन किसमें बदल गया, पेप्सिन में बदल गया। किसमें बदल गया, पेप्सिन। किसके कारण, HCl। अब HCl भी कहां से निकल रहा है, आमाशय से। और प्रोरेनिन पे HCl काम कर दिया तो रेनिन में बदल गया। पेप्सिन प्रोटीन पे काम करेगा और उसे एमिनो अम्ल में बदलेगा। रेनिन दूध पे काम करेगा, ठीक है, बच्चों में होता है रेनिन, दूध पे काम करेगा और इसको क्या है, कर्ड में बदल देगा, दही में बदल देगा। क्लियर। पर हमारा अभी टॉपिक ये है कि जो गैस्ट्रिक जूस है वो कहाँ से, वो किस रूप में, आमाशय है वो क्या है, बहिर्स्रावी ग्रंथि के रूप में है, जहां से क्या निकल रहा है, गैस्ट्रिक जूस निकल रहा है। क्लियर। तो अब अगला हम देखते हैं क्या और भी बची हुई है कुछ बहिर्स्रावी ग्रंथि, देखते हैं, ठीक है। और एक होती है आपकी, एक अगर हम देखें तो वो क्या होगी, म्यूकस ग्लैंड। म्यूकस ग्लैंड मतलब श्लेष्मा, श्लेष्मिक ग्रंथियां, है ना, म्यूकस ग्रंथियां। क्या बोल रहे हैं, म्यूकस ग्रंथियां। अब हमने कहा कि कुछ ग्रंथियां ऐसी भी होती है, क्या इनसे एक ऐसा पदार्थ निकलता है, म्यूकस निकलता है। क्या निकलेगा इनसे, म्यूकस निकल रहा है। क्या निकल रहा है, म्यूकस का स्त्रावण हो रहा है। अगर हम यही बात करें कि स्टमक के आंतरिक दीवालों से, ऑक्सेंटिक कोशिकाओं से क्या या पेराइटल सेल से क्या निकलता है, HCl का सिक्रेशन होता है। HCl क्या होगा, जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, एसिड के रूप में है, जिसका पीएच बहुत ज़्यादा होता है, हम कह रहे हैं 1.8 से 2 का होता है, तो वो अंतर जो अंदर की आमाशय की, स्टोमक की अंदर की वॉल को जमा क्या जला सकता है, इसीलिए वहां से क्या होगा, कुछ म्यूकस श्लेष्मिक सेल्स हो, कोशिकाएं होगी, म्यूकस ग्लैंड होगी, म्यूकस कोशिकाओं से, ठीक है, क्या होगा, म्यूकस ग्लैंड में म्यूकस कोशिकाएं होगी, जिनसे क्या होगा, म्यूकस का स्त्रावण होगा और वो क्या करेगा, म्यूकस का सिक्रीशन कर देगा और उस HCl के प्रभाव को कम कर देगा। HCl का प्रभाव कम हो गया तो आंतरिक वॉल जो है आमाशय की, internal wall of the stomach क्या होगी, वो जलेगी नहीं। तो ये हमने क्या पढ़ लिया, हमने देख लिया ये आपका एंडोक्राइन सॉरी एक्सोक्राइन ग्लैंड, बाह्य स्रावी ग्रंथियों को पढ़ लिया। अब अगला हम चलते हैं एंडोक्राइन ग्लैंड की बात कर रहे हैं। तो एंडो मीन्स क्या हुआ, एंडो मीन्स इन, क्या, इनसाइड, विद इन, विद इन, है ना। और क्राइन मीन्स क्या हुआ, क्राइन मीन्स क्या हुआ, क्राइन की बात करें तो क्राइन जो होता है, क्राइन जो होता है वो क्या होता है, वो होता है टू सिक्रीशन, सिक्रीट, क्या, स्त्रावण, क्लियर। तो और कहां पर होगा ये, सीधे कहां पर होगा ये, ब्लड में स्त्रावण होता है। क्या है, ब्लड में सीधे जो सिक्रीशन होगा, ब्लड में ही स्त्रावण होता है, है ना, ब्लड में ही स्त्रावण होता है। और किसका स्त्रावण होगा ब्लड में, तो हम कह रहे हैं किसका, हार्मोन्स का। किसका हो गया, हार्मोन्स का स्त्रावण।
किसका स्त्रावण? हार्मोन। और हार्मोन क्या होते हैं? क्या स्टेरॉइड होते हैं, कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, प्रोटीन भी होंगे, मतलब हम बोल रहे हैं ये स्टेरॉइड्स होते हैं जिनको हम क्या है, इनको डिटेल में आगे हम पढ़ेंगे एंडोक्राइन सिस्टम में, ठीक है। तो हार्मोन हुआ, और ये कैसे होंगे भाई? ये जो ब्लड है, ब्लड जो हार्मोन है ब्लड में, ब्लड किसमें बहेगा? तो ब्लड क्या होगा? विदाउट, विदाउट डक्ट। इसमें क्या है? नलिका विहीन, नलिका विहीन ग्रंथियाँ होती है। हम कह रहे हैं कि हार्मोन का स्त्रावण सीधे किसमें होगा? ब्लड में ही स्त्रावण होता है। किसका? हार्मोन्स का, ठीक है। डक्टलेस ग्लैंड, इसीलिए इसको क्या कहते हैं? डक्टलेस ग्लैंड। क्या है? डक्टलेस। अब हम जैसे कहें कि ये एक वाटर टैंक है, क्लियर है ना, इसमें हम नीचे से पानी हमको डालना है, क्लियर। तो क्या होगा यहाँ पर, ये पाइपलाइन है ना, इसमें से पानी जा रहा है, तो ट्यूब हो गई कि नहीं डक्ट, और यहाँ से फिर सप्लाई करना है हमको, आगे सप्लाई करना है, ऐसे सप्लाई करना है, तो पाइप हो गया कि नहीं हो गया। परंतु इन एंडोक्राइन ग्लैंड में, एंडोक्राइन ग्लैंड में क्या होगा, ट्यूब, ट्यूब नहीं होती, और ट्यूब को यहाँ क्या बोला है, डक्ट बोला है। तो डक्ट नहीं होगी, डक्टलेस ग्लैंड कहा जाता है, और डक्ट नहीं होगी इसीलिए इसको एंडोक्राइन ग्लैंड कहते हैं। इनसे किसका अब क्वेश्चन बनता है कि एक्सोक्राइन ग्लैंड में कैसी होगी, तो वो होगी क्या, विथ डक्ट, डक्ट युक्त होगी, नलिका युक्त होगी। फिर बोला एंडोक्राइन या बहिर्स्रावी ग्रंथियाँ की अपेक्षा जो अंतःस्रावी, अंतःस्रावी जो ग्रंथियाँ होगी, अंतःस्रावी ग्रंथियाँ होगी, क्या वो कैसी होगी, नलिका विहीन ग्रंथियाँ होगी, जिनसे क्या निकलता है, उनसे हार्मोन नहीं निकलता, उनसे निकलने वाले पदार्थ को, उनसे निकलने वाले या स्रावित, स्रावित होने वाले पदार्थ को, स्रावित होने वाले पदार्थ को हम क्या कहते हैं, तो हम क्या बोलते हैं, हार्मोन्स बोलते हैं। It is known as secretion substance called hormones. Hormones is the steroid, ठीक है। वो क्या करेंगे, और हाँ हम कह रहे हैं कि सीधे ब्लड में कि टारगेट ए, क्लियर, यहाँ से स्रावित हुआ, ठीक है, और कहाँ मिल गया, ये ब्लड वेसल्स में मिल गया, आया ब्लड में, ठीक है, ये है हार्मोन, ये है हार्मोन। कहां पर है हार्मोन? ए में। ए से कहां गया? बी में। ए से कहां गया? ब्लड वेसल्स में, ब्लड वेसल्स में, रक्तवाहिनी में गया और रक्तवाहिनी में कहां कर दिया इसको? बी टारगेट आर्गन पर, लक्षित, लक्षित अंगों तक पहुंचाता है। क्लियर? लक्षित अंगों तक डालता है मतलब। और माध्यम क्या हुआ? ब्लड का। और यहां क्या हो गया? हार्मोन हो गया। ठीक है, चलिए तो अब हम देखते हैं क्या करेगा शरीर की वृद्धि के लिए। इसका कार्य क्या है भाई? हार्मोन का कार्य क्या है? एंडोक्राइन ग्लैंड का कार्य क्या है? कार्य क्या है इसका? है एंडोक्राइन ग्लैंड का शरीर की वृद्धि में सहायक, वृद्धि और वह विकास में मदद करता है। ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए क्या करेगा? अब जैसे कोई बच्चा छोटा है, धीरे-धीरे बड़ा हो रहा है, मेल फीमेल है, तो अब बड़ा हो रहा है लड़का तो उसकी दाढ़ी मूछें वगैरह आ गई, ठीक है, ब-, जो लड़कियां हैं उनमें भी परिवर्तन आ गया, तो वो क्या हो गया, उनमें इन्हीं हार्मोन के कारण चेंजेस आते हैं। ठीक है, फिर आगे अगर हम और भी देखें तो ये बात कर रहे हैं क्या कि अ, जैसे किसी की ग्रोथ है, एक बच्चा है वो क्या है बहुत ज़्यादा ऊंचा लंबा हो गया तो उसमें जो क्या है ग्रोथ हार्मोन ज़्यादा हो गए। अब किसी में क्या हुआ, वृद्धि हार्मोन बढ़ गया, अब वो नाटा रह गया, तो क्या इनसे अलग-अलग बीमारियां भी होती है जिसको हम लोग देखेंगे। अब एंडोक्राइन ग्लैंड के प्रकार यदि देखें, टाइप्स ऑफ, टाइप्स ऑफ या एग्जाम्पल ऑफ एंडोक्राइन ग्लैंड, GLANDS। तो अब हम यहां पर इसको विशेष तौर पर एंडोक्राइन सिस्टम, ह्यूमन एंडोक्राइन सिस्टम में देखेंगे। ठीक है, अंतः स्रावी तंत्र में पढ़ेंगे। पर हम, हम देखते हैं कि इस एंडोक्राइन ग्लैंड में कौन-कौन सी GLANDS हैं, कौन-कौन सी GLANDS हैं। तो हम कह रहे हैं हाइपोथैलेमस, हाइपोथैलेमस, दूसरा हमारा पीनियल बॉडी, पीनियल बॉडीज, पीनियल काय, पीनियल काय है। तीसरा हमारा जो आता है पिट्यूटरी ग्लैंड, पिट्यूटरी ग्लैंड मतलब पीयूष ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि है। और ये सब कहां पर होगी? ये होगी ब्रेन में। और पीयूष ग्रंथि को हम मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं। फिर हम आते हैं किस पर? थायराइड ग्लैंड, थायराइड ग्लैंड जिसको हम बोलते हैं अवटु ग्रंथि। अवटु ग्रंथि ये गले में होती है। फिर हम कह रहे हैं कि पैराथायराइड, पैराथायराइड ग्लैंड, पराअवटु, पराअवटु ग्रंथि ये भी कहाँ होगी? गले में होगी। ठीक है, थायराइड जो कि बटरफ्लाई आकार की होती है थायराइड, उनमें ही दो पेयर क्या होंगी? पराअवटु या थायराइड ग्रंथि होती है। फिर अगर हम चलते हैं तो हम बात करते हैं एक थाइमस ग्रंथि, थाइमस ग्लैंड होती है, थाइमस, थाइमस ग्रंथि होती है जो कहां पर होती है? नियर हार्ट, ये हृदय के पास होती है, हृदय के पास में होती है थाइमस ग्रंथि। फिर और आगे हम चलते हैं तो नीचे आते हैं हम, तो यहां पर हम देखेंगे एक पेनक्रियाज होता है। जी हाँ, पेनक्रियाज अग्नाशय की बात करेंगे। अग्नाशय जो है जब एंडोक्राइन ग्लैंड के रूप में कार्य करेगा तो क्या है, हार्मोन का सिक्रीशन करेगा। उसमें से एक प्रमुख हार्मोन है क्या, वो है आपका इंसुलिन। इसे मिश्रित ग्रंथि भी कहते हैं क्योंकि पेनक्रियाज से पेनक्रियाटिक जूस भी निकलते हैं। फिर और आगे हम चलते हैं, पेनक्रियाज से नीचे की ओर अगर हम आ गए तो क्या होगा, एड्रीनल ग्लैंड। क्या होगा, एड्रीनल, एड्रीनल ग्लैंड। ठीक है, क्या बोल रहे हैं, एड्रीनल ग्रंथि, एड्रीनल, एड्रीनल ग्रंथि होती है। और एड्रीनल ग्रंथि कहां पर होती है, तो हम कह रहे हैं किडनी के ऊपर, किडनी के ऊपर होती है। ये देखिए, अगर मैंने यहां पर ये बताया, ये किडनी है, है ना, ये किडनी है हमारी, ये किडनी है, तो यहां पर एड्रीनल ग्लैंड कहां पर होगी, तो ये वाली ग्लैंड जो होगी इसको हम बोल रहे हैं एड्रीनल ग्लैंड। क्लियर हो गया, ये एड्रीनल ग्लैंड है। फिर और आगे हम चलते हैं तो क्या आ जाएगा, गोनट्स आ जाएंगे। क्या आ जाएंगे, गोनट्स।
गोनड्स मतलब क्या है? जनद। और उसमें क्या है? टेस्टिस, वृषण, और ये किसमें होंगे? मेल में होंगे, ठीक है, इनसे हार्मोन निकलेगा। और दूसरा ओवरीज, ओवरी जो होती है अंडाशय, और ये कहाँ होंगी? फीमेल। तो ये क्या है? एग्जाम्पल है हमारे किसके? एंडोक्राइन ग्लैंड के। और इन सबको हम अलग से पढ़ेंगे अंतःस्रावी तंत्र में। और इसीलिए अगला जो टॉपिक हमारा होगा वो एंडोक्राइनोलॉजी, ह्यूमन एंडोक्राइनोलॉजी होगा। शरीर संरचना विज्ञान में क्या, ह्यूमन बॉडी स्ट्रक्चर में अगला जो होगा हमारा वो क्या होगा? वो है हमारा अंतःस्रावी तंत्र, एंडोक्राइनोलॉजी। क्लियर। और मिश्रित ग्रंथि है तो मिश्रित ग्रंथि को मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं क्या, पेनक्रियाज जो डाइजेस्टिव सिस्टम में हम लोग पढ़ चुके हैं, परंतु एंडोक्राइन सिस्टम में भी हम इसको पढ़ेंगे। तो आज इतना ही, अगले लेक्चर में फिर मिलते हैं। Thank you.